राश्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शेक्षिक प्रोध्योगी गी संस्थान द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल भारती के पाठों पर आधारित कारेक्रम फूल कुमारी एक था राजा एक धी रानी उनकी बेती थी फूल कुमारी जब फूल कुमारी खुश होती जोर जोर से हसने लगती एक दिन फूल कुमारी राजा और रानी के साथ बगीचे में बैठी थी तब ही वो जोर जोर से हसने लगी ये देखकर राजा ने कहा तुम ऐसे जोर जोर से क्यों आशती हो ये सुनकर फूल कुमारी उदास हो गई अब वो ना तो हस्ती थी ना खेलती थी और ना नाचती गाती थी वो उदास रहने लगी अपनी बेटी को उदास देखकर रानी बहुत उदास हो गई बेटी और रानी को उदास देखकर राजा भी उदास रहने लगा एक दिन राजा बहुत उदास बैठा था उसके पास एक आदमी आया और बोला महराज सब फूल मुर्जाने लगे हैं वे उदास हो गए है एक और आदमी आया वो बोला महराज सब चिडियां उदास हो गई है हाँ इसके बाद एक आदमी और आया उसने राजा से कहा महराज महराज है सब बच्चे उदास हो गए हैं ये सुनकर राजा सोचने लगा फूल कुमारी, फूल, चिडियां और बच्चे सब इउदास हो गए है राजा और राणी ने अपनी बेटी से कहा हसो बेटी हसो पर फूल कुमारी नहीं हसी वो अब भी उदास थी राजा ने मंत्री से कहा हमारी बेटी बहुत उदास रहती है जाओ, सबसे कह दो जो फूल कुमारी को हसा देगा हम उसे बहुत इनाम देंगे जी ये सुनकर बहुत से लोग आए भालू वाला आया उसने भालू का नाच दिखाया बंदर वाला आया उसने बंदर को नचाया नाच देखकर सब लोग हसे फूल कुमारी नहीं हसी तब ही एक और तमाशे वाला बकरे पर बैट कर आया वो आते ही नाचने लगा उसे देखकर बकरा नाचने लगा ये देखकर सब हसे पर फूल कुमारी नहीं हसी नाचते नाचते तमाशे वाले की टोपी गिर गई उसने टोपी उठाई तो दाड ही गिर गई ये देखकर सब लोग हस पड़े पर फूल कुमारी फिर भी नहीं हसी जब तमाशे वाले ने अपनी दाड ही उठाई तो उसका मोटा सा पेट किर पड़ा ये देखते ही फूल कुमारी जोर से हस पड़ी फूल कुमारी के हसते ही फूल चिडिया और बच्चे भी चहकुठे राजा ने तमाशे वाले को बहुत नाम दिया फूल कुमारी अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशेसंपादक संयुक्ता लूद्रा और सत्येंद्र वर्मा कारेक्रम निर्देशन प्रभु दयाल खटर कलाकार राखी जैन पोर्शिय मुखरजी मंगत राम चंदन कुमार और दलजीत सस्देव धन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे निर्मान सहयोग दाव दयाल चतुर्वेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन